मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा उसकाम में लगा और आसे एक दो छोटी छोटी बाते हैं कि हमारे दोश में कुछ विदेशी कंपनियों ने पानी बेचना शुरू कर दिया पाप्सी कोला, कोका कोला, थंसप, लिंका, सिप्रा आपको मानू में भारती संस्कृती में पानी बेचा नहीं जाता लेकिन यहां परदेशी कंपनिया 12 रुपर लीटर का पानी बेचती है मैंने गाय का दूद मिलता 10 रुपर लीट और पानी मिलता 12 रुपर लीट कौन सा देश है और किस देश में आप रह रहे हैं और यह परदेशी कंपनियों का पानी पी रहे हैं गाओं गाओं गली-गली में मुझे भग दुख होता है कि हिंदुस्तान में 2,000,000 गाओं ऐसे हैं जहां पीने का पानी नहीं है आज में करोरे लोगों को इस देश में पीने का पानी नहीं मिलता है और हमारे देश में कुछ परदेशी कंपनिया पेपसी और कोका कोला बेचकर सेकड़ों करोल रुपया कमा के ले जाती है ये पैपसी और कोका कोला जैसी बोतलों में जानते हैं क्या है उस बोतल पर साफ साफ लिखा हुआ है इट कंटेंस नो फ्रूट जूस बने उसमें किसी भी फलका रस नहीं है तो क्या है? सिंथेटिक da x5 और अंदर नहीं ले जानी चाहिए शरीर वग्यान कारबन डायोकसाइड को बाहर निकालता है अप Sin विदा याते हैं हम दोफ कुसी करते हैं प्रफी टीर पीडे को पीडे के इसको अंदर ले जाते हैं और कारबन डायोकसाइड के साथ-साथ जो और खतरनाफ चीजें उन बोतल्," एक है ποस्तोरिक ऐसिग एक हा सोडियम ग्लोटामे एक है पौटेशियम साौरवे और उसमें हैं लैड ऐसीटे यह सब चीजें क्या करती है एक साथ मिलकर यह सब चीजें किड़नी फेल कर देती यह जितना ज़्यादा साफ ड्रिंग पिएंगे उतना ही किड्नी फेल होने की गंभीरता हो जाएगी और किड्नी फेल होने का क्या कश्ट होता है ये हिंदुस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर को देख लीजिया हमारे देश के एक एक्स प्राइम मिनिस्टर है उनकी दोनों किड्नी फेल हो गई और जब उनकी शकल आती है कभी-कभी टेलेविजम पर या अख़़ारों में तो दिखाई देता है कि उनका पूरा खुन ने चोड़ लिया किसे उनको प्रते दिन अधस्टे डाइलेसिस पर रहना पड़ता और गपोर किचा जाता अकर दोनों के डाला जाता है बगमान की दी मिदा होई अगर क्यों फेल कर रहे हैं क्या मैं लगा भधंकर केसिज आ रहा हैं किड़नी फेलियर के ना ने का क्या किन्कों लगता तो इसने का 90% केसिज वह आ रहा है जो साफ़ डिंग पीपी के किड़नी फेल कर आ रहा है यंग एज तो किड्मी फेल हो जाए ऐसी चीज़ें बत पीजिए और इनमें कुछ भी नहीं है पीने लाए और इसलिए भी तेपसी और कोका कोला नख पीजिए कि 70 पैसे की बोतल बंती है अब 10 रुपई की बिखती है 72 पैसे में बंता कोका कोला 10 रुपई में बिखता और आप याद करिए हिंदुस्तान में एक सरकार बनी थी 1977 में उन्होंने कोका कोला को भगा दिया था मुरार्जी भाई देशाई जब प्रधान मंत्री बनेते तो कोका कोला को भगा दिया था तो पदा चला कि Coca-Cola Company आई थी 1966 में, सारे 6 लाख रुपया लेके आई थी अमरीका से, और जिस साल मुरार जी भाई की सरकार बनी थी, उस साल Coca-Cola Company का net profit 18 करोर का था, तो मुरार जी भाई ने का की करती क्या, पानी बेचती, उस पानी की हमको जरूरत है कि नहीं, बिल्कुल जरूरत नहीं, तो नहीं का भगाओ उसको, हमें इसकी कोई जरूरत नहीं, और Coca-Cola Company को notice दिया गया, और Coca-Cola Company ने हिंदुस्तान छोड़ा, बिना एक पैसे का वावजा दिये हुए, Coca-Cola को भगा दिया था हिंदुस्तान से, नहीं Coca-Cola फिर घुज गया है इस पेश, और उस लगा तर Pepsi-Cola भी घुज गया, और ये क्या कर रहे हैं, एक साल में Pepsi-Cola Company का Net Profit 240 करोर रुपय का है, और Coca-Cola Company का एक साल का Net Profit 207 करोर रुपय का है, एक साल में इन दोनों कमपनियों का 2,000 करोर रुपय का साथ ब्रिंग बिकता है हमारे मार्केट में, पैसा बर्बाद हो रहा है, और पहले क्या था, कि कुछ हमारी स्वदेशी कमपनियां भी थी, अब इन दोनों कमपनियों ने सब को हरप लिया, हमारी एक कमपनिय थी पारले जो थमसप और लिंका बनाती थी, वो चली गई अब कोका कोला के कंट्रोल, क्या हो रहा है, हजार को मूँ से लगाने के दो मिनट पहले सिर्फ इतना सोचिए, कि मेरे देश के दो लात गाओं में पीने का पानी नहीं, करोर मेगों को पीने का पानी नहीं मिलता, मैं ये परदेशी कमपनिय का पानी क्यों हुँ, और तब आपके हाद से अगर बोतल चूट जाए और गिर ज और और ऐसा सामान करीद रहे हैं जिसकी हमको कोई जरूरत नहीं है तो मुझे आपकी देश बक्ती पर संदेश है तो ऐसा काम मत करिए हिंदुस्तान को बचाना है क्यों क्योंकि यह कंपणिया हर साल हमारे देश से सत्तर हजार करोर रुपए लूट कर ले जाती है कोई टेक् भर से यह अंग्रेजियत भगाईए बाने विदेशी कंपणियों के सामान खरीदना बंद करिए और जादा से जादा बंसके उतने वह सामान खरीदिये जो प्रकरती से सीदों मिलते हैं ताकि पैसा किसान के पास चाहिए और ऐसे यह दूसरा आखरी निवेद है